एक ऐसी पूजा जिसको करने से beta की mrutyu होती नहीं है। Hello guys, welcome back to my channel. आज हम dyuti Baman यानी कि मूलाष्टमी व्रत की sachi kahani, real स्टोरी हम आपको बताएंगे। जो सारी माँ है वो कंपलसरी व्रत करते हैं। जिनको बच्चा है वो उनका पुत्र का चंद्रदोष चंद्रदृष्ट खंडन करने के लिए करते हैं। जिनको बच्चा नहीं है वो पुत्रवती होने के लिए पूजा करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। आश्विन महीना कृष्ण पक्ष अष्टमी तिथि में मूलाष्टमी लोग मनाते हैं। सप्तमी तिथि में जो लोग ये व्रत रखते हैं वो दिन में एक बार खाना खाते हैं। अष्टमी के दिन फूल उपवास रखते हैं, या तो केला ped के नीचे, या तो तुलसी के नीचे, या तो गांव के बीचे बीचे एक जगह पर ये पूजा शुरू किया जाता है। ब्राह्मण आके पूजा करते हैं, ये व्रत का उपाख्यान करते हैं। आस्थान के पास सारे फल, सब्जी और kapda रख के पूजा किया जाता है। चौरासी सुपारी को पूजा करके, कौड़ को पूजा करके dyuti Baman को आह्वान किया जाता है। पूजा शुरू किया जाता है। पूजा खत्म होने के बाद सारे सब्जी को लेके एक खास करी बनाया जाता है जिसका नाम है घांट। क्योंकि सारे सब्जी को मिला के वो घांट देते हैं। घांट की जो सब्जी बनता है उसको घांट बोलते हैं। एक एक खास Prasad बनाया जाता है जिसमें मेन होता है भेलपुरी, अवलकी, नारियल, केला, ककुम्बर और कुछ स्वीट डाल के ये Prasad रेडी किया जाता है। पूजा खत्म होने के बाद नदी में स्नान करके उसके साइड में केला के पत्ते में दो दातुन देते हैं। जो अपमार्गा एक पौधा होता है उसमें लेते हैं दो दातुन, उसमें देते हैं और देके Prasad और वो सब्जी देके उसकी बाजू में jackel और volture यानी कि जो चील पक्षी है उनका चित्र बनाया जाता है। बनाकर उनके नाम पर ये Prasad दिया जाता है। उसका कहानी मैं बता देती हूँ। सूर्यमंडल नाम के एक गांव था जिधर एक राजा रहते थे, उनका नाम था सूर्यकीर्ति। और वही गांव पर एक विधवा ब्राह्मणी रहती थी जिसका नाम था दुर्लभी। उनका कोई बच्चा नहीं था, वो विधवा भी हो चुकी थी। वो भगवान से रोती थी, मिन्नतें करती थी, हमें एक बच्चा चाहिए। तब भगवान प्रसन्न हुए और उनके ओर से उनको एक संतान प्राप्त होने का खुशखबरी उनको मिली। ये खबरें सारे गांव में फैल गई। राजा को जब मालूम पड़ा तो राजा क्रोधित होके उनको गांव से निकाल दिए कि तुम विधवा हो, कैसे माँ बन सकते हो। उनको सच्चाई मालूम नहीं था, इसलिए वो गांव से निकाल दिए। तो वो बाहर आके, गांव के बाहर आके एक घर बनाकर रहने लगी। जब दस महीना हो गया उनके एक सुंदर सा बालक आश्विन महीना कृष्ण अष्टमी के दिन मूला नक्षत्र में मिथुन लग्न में पैदा हुए। उसका नाम रखे dyuti Baman. Dyuti Baman जब बड़ा होके स्कूल जाने लगे तब सारे बच्चे उनको चिढ़ाने लगे, तुम बिन बाप के बेटे हो, वो रो रो के एक दिन आके माँ से बोली, हमें ऐसे बच्चे चिढ़ा रहे, मेरा पिताजी कौन है? तब उनके माँ बोले तुम्हारे पिताजी है। बोले अगर पिताजी है तो मुझे दिखाओ। उनके माँ बोले हम तुम्हें कल सुबह दिखाएंगे। जब सुबह हुआ वो Surya को जाके दिखाए, यही तुम्हारे पिताजी है। तब वो Surya से प्रणाम किए और बोले अगर आप हमारे पिता है तो हमारी माँ को सारे दुनिया कैसे असती बोलती है। तो वो भगवान सूर्यदेव ने बोले आज से तुम्हारे माँ का पूजा किया जाएगा और तुम्हारा पूजा भी किया जाएगा। ये जो कहानी था, जो कहानी चल रहा था, वो एक ped के ऊपर एक चिल पक्षी और नीचे एक jackel सुन रहे थे। इसके बाद दोनों घर आए और दोनों dyuti Baman का व्रत शुरू किया। जो jackel था वो ठीक से नहीं कर पाया, लेकिन जो चिल पक्षी था वो ठीक से कर दिया। उसके बाद दोनों की mrutyu हो गई और उनको दूसरे जन्म मिल गई। दूसरे जन्म में दोनों दो बहन के रूप में पैदा हुए। जो बड़ी बहन थी वो jackel एक मंत्री से शादी कर लिए थे, लेकिन उन्हें कोई बच्चा नहीं था। लेकिन जो छोटी बहन थी वो एक साधु से विवाह किए और उन्हें बहुत सारा धन का प्राप्त हुआ और वो पुत्रवती भी थी। ये देख के उनका जो बड़ी बहन थी उनको हमेशा जेलसी फील होती थी और इसलिए वो छोटी बहन के सारे बच्चे को मारने के लिए वो प्लानिंग किए। एक दिन अपनी बड़ी मासी के घर को सारे बच्चे घूमने आए थे। ये देख के उनके मासी छल से प्यार से बात करके घर के अंदर बुला लिया और सारे बच्चे का मुंडी काट लिया। ये देख के जो भगवान dyuti Baman थे वो योग के बल से उनको मालूम पड़ गया और सारे बच्चे को गायब कर लिए। सारे मुंडी काट के कपड़े में ढक के दासी के हाथ से अपनी बहन के घर को भेज दिया। ये जो सर था वो पहुंचने से पहले उनके सारे बच्चे माँ के पास पहुंच गए थे सुरक्षित। बोले माँ माँ हमें खाना चाहिए। तो वो उनकी माँ बोली तुम्हारी मौसी ने कुछ भेजा है खाना, तुम पहले वो खा लो उसके बाद खाना खा लेना। जब वो kapda उठाकर देखे तो उसमें नारियल था। वो नारियल लेके आराम से खाने लगे। बच्चों को जिंदा देख के मौसी की बड़ा गुस्सा आ गया और फिर से वो प्लानिंग किया उनको मारने के लिए। उनको लेके फिर से उनका हाथ पैर काट दिया, लेकिन बच्चे को फिर से dyuti Baman ने बचा लिया। ये देख के वो फिर हार गई और dyuti Baman से वो माफ़ी मांगने लगा और पूजा किया। पूजा करने के बाद वो भी पुत्रवती हुई और धनवती भी हुई। तब से लोग ये पूजा करते हैं। द्वितीय का मतलब सधवा माँ भी होती है, Surya भगवान भी होते हैं। ये पूजा में Ganga Mata को भी पूजा किया जाता है। इसी दिन से Durga Mata का षोडश उपचार पूजा स्टार्ट किया जाता है। अगर मेरी video थोड़ी सी भी अच्छी लगे, कहानी अच्छी लगे, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। रखती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट video में। तब तक बाय बाय।